नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे फिटनेस चैनल Fire Lifters में। दोस्तों, heartattack को लेकर लोगों के पुराने मिथ टूटते जा रहे हैं। पहले जहां इसका कारण खराब खान पान माना जाता था, सिगरेट पीने की आदत माना जाता था, बढ़ती उम्र को माना जाता था, वहीं अब इसके कारण धीरे धीरे चेंज होते जा रहे हैं। हाल ही में आपने देखा कि काफ़ी हेल्दी और हष्टपुष्ट लोग जो हैं फिल्म इंडस्ट्री में नहीं रहे। अभिनेत्री सुष्मिता सेन को भी heartattack आया। इसके पीछे जो जिम्मेदार हार्मोन है वो है cortisol. ये एक ऐसा हार्मोन है जो कि डायबिटीज़ और blood pressure, blood clotting, इन सब तक के लिए भी जिम्मेदार है। अगर ये हार्मोन इम्बैलेंस हो जाए या असंतुलित हो जाए तो ये जानलेवा साबित हो सकता है। जैसे कि शरीर में कितनी भी क्रियाएं, जो कुछ भी हो रहे हैं प्रोसेस, उसमें कोई ना कोई हार्मोन का ही योगदान होता है। जैसे कि एंडोर्फिन मार जो हार्मोन है उसके कारण हम आनंद की अनुभूति करते हैं। इसी तरह से तनाव के लिए या टेंशन के लिए cortisol hormone को ही जिम्मेदार माना जाता है। इसे स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है। Cortisol और शरीर पर होने वाले इसके प्रभावों को समझकर हम हार्मोनल बैलेंस को बनाए रखने के साथ-साथ शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं क्या है ये cortisol. तो बात करेंगे कि ये cortisol है क्या। Cortisol एक तरीके का steroid hormone है, इनमें से एक है। एड्रेनल ग्लैंड द्वारा इस हार्मोन का निर्माण होता है। शरीर की अधिकांश कोशिकाओं में cortisol रिसेप्टर्स होते हैं। हार्मोन का जो सिक्रीशन है वो hypothalamus gland, pituitary gland, adrenal gland द्वारा कंट्रोल किया जाता है। अब चूंकि cortisol शरीर की कई कोशिकाओं में मौजूद होता है, ऐसे में इसके कार्य भी उसी के आधार पर अलग-अलग होते हैं। अब प्रश्न उठता है कि cortisol hormone का काम क्या है। Cortisol hormone न केवल टेंशन का अनुभव कराता है, साथ ही साथ ये कई अन्य प्रकार से भी शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। Blood sugar metabolism को नियंत्रित करने के लिए, सूजन को कम करने के लिए, स्मरण शक्ति को मजबूती देने के लिए भी cortisol hormone की भूमिका होती है। शरीर में नमक और पानी का बैलेंस बनाए रखने के कारण blood pressure को भी कंट्रोल रखने में ये हार्मोन बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होता है। Cortisol hormone महिलाओं में गर्भावस्था के दौरान भ्रूण जो होता है उसके समग्र विकास को भी बढ़ावा देता है। स्वास्थ्य की संपूर्ण देखभाल गुण इस हार्मोन्स के कारण ही होती है। Cortisol hormone की मात्रा अगर बढ़ जाए तो किस तरह की समस्याएं होंगी, आइए जानते हैं। कई लोगों में पिट्यूटरी adrenal ग्लैंड में ट्यूमर की शिकायत देखने को मिलती है। इस कारण से कुशिंग सिंड्रोम नाम की एक स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अब अगर स्पेशलिस्ट की माने तो रक्त में जो cortisol का उच्च स्तर है, इसकी वजह से कुशिंग सिंड्रोम की समस्या पैदा होती है।
कुशिंग सिंड्रोम वाले व्यक्तियों को चेहरा, पेट, छाती और तेजी से फैट बढ़ने की समस्या हो जाती है, क्योंकि कोर की मांसपेशियां उस तुलना में व्यक्ति की तुलना में आपके जो हाथ पैर हैं वो पतले रह जाते हैं। इसके कारण ये स्पष्ट रूप से दिखने लगता है कि कुछ ना कुछ एबनॉर्मेलिटी है। इसके अलावा कुशिंग सिंड्रोम के कारण चेहरे पर लाल कलर के धब्बे आ जाते हैं, हाई blood pressure और त्वचा में परिवर्तन जैसी समस्याएं भी इसमें देखने को मिल सकती हैं। अब कुछ लोगों में ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, मूड स्विंग की भी शिकायत हो जाती है। ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं। रक्त में, ब्लड में cortisol की मात्रा बढ़ने की स्थिति में महिलाओं को कई तरह से समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। जैसे महिलाओं में सेक्सुअल डिज़ायर कम हो जाएगी, मासिक धर्म में परिवर्तन हो जाएगा, कारण हो सकता है, इसका भी कारण हो सकता है। Cortisol की मात्रा बढ़ जाने में, बढ़ जाने के कारण महिलाओं में चिंता है, स्ट्रेस है, अवसाद है, इन सब तक डिप्रेशन है, इन सब का कारण भी हो सकता है। Cortisol की कमी के कारण प्राइमरी एड्रिनल इफिशियंसी या एडिसन रोग की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अब ये क्या है, एक तरीके का दुर्लभ प्रकार का ऑटोइम्यून बीमारी है, जिसके कारण adrenal ग्लैंड का जो होता है वो डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है। वैसे तो इसके लक्षण धीरे-धीरे शुरू में कम होते हैं, लेकिन समय के साथ-साथ वो काफ़ी गंभीर होते जाते हैं। प्राइमरी एड्रिनल इनसफिशिएंसी के रोगियों को थकान है, मांसपेशियों का जो डैमेजेस हैं, वजन नहीं घटता है, मूड स्विंग होता है, त्वचा में तमाम परिवर्तन होने की समस्याओं का भी खतरा बना रहता है। इसके लिए कॉर्टिकोस्टेरॉयड थेरेपी काम में आती है। यदि आपका शरीर पर्याप्त मात्रा में cortisol का उत्पादन नहीं कर पाता तो डॉक्टर कॉर्टिकोस्टेरॉयड थेरेपी की सलाह दे सकते हैं। कॉर्टिकोस्टेरॉयड क्या होते हैं? Cortisol का एक सिंथेटिक रूप होता है जिसका उपयोग विभिन्न स्थितियों के उपचार के लिए भी किया जा सकता है। अब चूंकि कॉर्टिकोस्टेरॉयड एक तरीके की पावरफुल मेडिसिन होती है, तो जब इस तरह की मेडिसिन बॉडी में जाएगी तो जाहिर सी बात है कि उसमें साइड इफेक्ट भी होंगे। अब प्रश्न ये उठता है कि cortisol को कैसे नियंत्रित किया जाए, कैसे इसको बैलेंस में रखा जाए। तो इसके लिए सबसे अच्छा उपाय ये है कि खूब सोइए, अच्छी नींद लीजिए, इससे आपका cortisol बैलेंस्ड रहेगा। अनिद्रा की स्थिति को खत्म करिए, नियमित व्यायाम कीजिए, cortisol को इससे भी बैलेंस किया सकता है। अब अच्छी तरह से अगर आप कसरत करते हैं तो इससे cortisol का स्तर बना रहेगा, ना बढ़ेगा ना कम होगा। दो फायदे हैं व्यायाम करने से, पहले तो शरीर तो आपका अच्छा होगा ही, साथ ही साथ आपकी नींद की जो क्वालिटी है उसमें भी काफ़ी इन्हेंसमेंट आएगा। टेंशन को कम रखने के लिए आप मेडिटेशन का सहारा ले सकते हैं, इससे क्या होगी, टेंशन खत्म होने लगेगी। वहीं cortisol hormone को भी बैलेंस करने में भी मदद मिलने लगेगी।
अब एक्सरसाइज हो गई, लेकिन इसके साथ साथ डाइट अगर आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो भी आपका cortisol इम्बैलेंस हो सकता है। आपको हाई शुगर सामग्रियां हैं उनको नहीं खाना है, तेल घी को अवॉइड करना है। अब शरीर में ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये cortisol के लेवल को बढ़ाती हैं और आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं। तो दोस्तों, आज हमने देखा कि cortisol hormone आपकी शरीर में किस तरह के चेंजेस ला सकता है, ये किन किन चीज़ों के लिए उत्तरदायी है और इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। इसी तरह के तमाम हार्मोन्स ऐसे हैं जो कि बॉडी को पूरी तरीके से बदल के रख देते हैं। इवन अगर वो सब बैलेंस मात्रा में हैं then तो आप बिल्कुल स्वस्थ महसूस करेंगे, और अगर बैलेंस्ड नहीं है, इम्बैलेंस है, तो आपको कहीं ना कहीं हर लेवल पर परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। तो धीरे-धीरे करके हम डिफरेंट डिफरेंट हार्मोन्स को किसी ना किसी वीडियो में कवर करते रहेंगे। आप हमारे इस चैनल पे बने रहिए और धन्यवाद अगर आपने इस पूरे वीडियो को देखा है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इससे आपके पास वीडियो डलते ही नोटिफिकेशन आ जाएंगे। Thank you so much for watching this entire video. Thank you.